IPL 2024 में आज का ब्लॉकबस्टर मैच खेला गया था सनराइजर्स हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स की टीम के बीच में और इस मैच के खत्म होते ही आईपीएल 2024 के पॉइंट टेबल में बहुत बड़ा उलटफेर देखने को मिला। तो इस वीडियो में हम आपको आईपीएल 2024 का नया पॉइंट टेबल बताएँगे और हम आपको ये भी बताएँगे कि यहाँ पर से कौन कौन सी टीमें आईपीएल के प्लेऑफ में क्वालिफाई करेगी और यहाँ पर से पर्पल कैप, ऑरेंज कैप किस किस प्लेयर के पास मौजूद है और कौन सी टीम को प्लेऑफ में जाने के लिए यहाँ पर से कितने मैच जीतने पड़ेंगे। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है। वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहे। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो आइए बात करते हैं आईपीएल 2024 के नए पॉइंट टेबल के बारे में। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि यदि आप लोग आईपीएल का पॉइंट टेबल या फिर आईपीएल का प्रेडिक्शन सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पे फॉलो करें, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आइए बात करते हैं आईपीएल के नए पॉइंट टेबल के बारे में। तो सबसे पहले बताना चाहूँगा कि आईपीएल में आज का महामुकाबला सनराइजर हैदराबाद और राजस्थान रॉयल्स के बीच में खेला गया था और एसआरएच के कैप्टन पैट कमिंस ने टॉस जीत करके बैटिंग करने का फैसला किया और इस टीम का स्टार्ट काफ़ी खराब था और अब ये मैच पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। तो आइए बात करते हैं अब आईपीएल के नए पॉइंट टेबल के बारे में। तो पॉइंट टेबल में दसवें पायदान यानी कि सबसे नीचे जो टीम है उस टीम का नाम है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और आरसीबी ने आईपीएल 2024 में अभी तक टोटल 10 मैचों में पार्टिसिपेट किया, जिसमें से आरसीबी टीम को सिर्फ और सिर्फ तीन मैचों में ही जीत मिला और सात मैच में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की टीम को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा। तो अभी आरसीबी की टीम टोटल 10 में से सिर्फ तीन मैच जीतने और सात मैच हारने के चलते छह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में सबसे नीचे यानी कि बॉटम पे काबिज है। और आरसीबी टीम के नेट रन रेट के बारे में बात किया जाए तो आरसीबी का net run rate minus zero दशमलव चार एक पाँच और अगर यहाँ पर से आरसीबी को आईपीएल के प्लेऑफ में क्वालिफाई करना है तो बचे हुए चार में से चारों मैचों को जीतना पड़ेगा और अदर टीमों के रिजल्ट के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा, तभी आरसीबी आईपीएल के प्लेऑफ में जा पाएगी। इसके बाद पॉइंट टेबल में नौवें पायदान पे मुंबई इंडियंस है और मुंबई की बात करें तो इस टीम ने इस सीजन में अभी तक दस मैच में पार्टिसिपेट किया, जिसमें से मुंबई इंडियंस को सिर्फ तीन मैचों में ही जीत मिला और बाद बाकी सात मैच में मुंबई इंडियंस की टीम हार गई। तो अभी मुंबई इंडियंस दस में से तीन मैच जीतने और सात मैच हारने के चलते छह अंकों के साथ पॉइंट टेबल में नवे पायदान पे है और मुंबई इंडियंस का net run rate minus zero दशमलव दो सात दो है और मुंबई को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो बचे हुए चार में से चारों मैच जीतना होगा और अदर टीमों के ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा। वहीं पॉइंट टेबल में आठवें पायदान पे गुजरात टाइटंस और गुजरात टाइटंस ने सीजन में अभी तक दस मैचों में पार्टिसिपेट किया, जिसमें से चार मैच में गुजरात टाइटंस को जीत मिला और छह मैच में गुजरात टाइटंस की टीम हार गई। तो अभी गुजरात टाइटंस टोटल दस में से चार मैच जीतने और छह मैच हारने के चलते पॉइंट टेबल में आठ अंक बना चुकी है और गुजरात टाइटंस का नेट रन रेट माइनस एक दशमलव एक एक तीन है और अगर गुजरात को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो बचे हुए चार में से चारों मैचों को जीतना पड़ेगा, तभी गुजरात प्लेऑफ में जा पाएगी। वहीं पॉइंट टेबल में सातवें पायदान पे पंजाब किंग्स है और पंजाब ने सीजन में अभी तक टोटल दस मैचों में पार्टिसिपेट किया, जिसमें से चार मैच में पंजाब किंग्स की टीम जीती और छह मैच में पंजाब किंग्स को हार भी मिला। तो अभी पंजाब किंग्स टोटल दस में से चार मैच जीतने और छह मैच हारने के चलते पॉइंट टेबल में आठ अंक बना चुकी है और पंजाब किंग्स का net run rate minus zero दशमलव जीरो छः दो है और पंजाब को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो बचे हुए चारों मैचों को जीतना पड़ेगा। वहीं पॉइंट टेबल में छठवें पायदान की बात करें तो यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स है और दिल्ली कैपिटल्स ने इस सीजन में अभी तक ग्यारह मैचों में पार्टिसिपेट किया, जिसमें से पाँच मैच में तो दिल्ली की टीम जीत गई, लेकिन छह मैच में दिल्ली कैपिटल्स हारी भी। तो अभी दिल्ली कैपिटल्स ग्यारह में से पाँच मैच जीतने और छह मैच हारने के चलते पॉइंट टेबल में दस अंक बना चुकी है और दिल्ली का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव चार चार दो है और दिल्ली को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो बचे हुए तीनों मैचों को जीतना पड़ेगा। इसके बाद पॉइंट टेबल में अगले पोजीशन पे चेन्नई सुपर किंग्स है और चेन्नई ने इस सीजन में दस मैच खेले, जिसमें से पांच मैच में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम जीती और पांच मैच में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम हारी। तो अभी चेन्नई दस अंक के साथ पॉइंट टेबल में है और चेन्नई सुपर किंग्स का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव छः दो सात है और सीएसके को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो चार में से तीन मैच जीतना होगा। वहीं पॉइंट टेबल में अगले पोजीशन पे लखनऊ सुपर जायंट है और लखनऊ ने इस सीजन में दस में से छह मैचों में जीत मिला और चार मैच में लखनऊ हारी, तो बारह अंक के साथ लखनऊ पॉइंट टेबल में है और लखनऊ का net run rate plus zero दशमलव जीरो नौ चार है और लखनऊ को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो चार में से दो मैच जीतना होगा।
वहीं पॉइंट टेबल में तीसरे पायदान पे आज के मैच की विनर यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद और Srh ने आज वाले मैच में रोमांचक अंदाज में राजस्थान रॉयल्स को हरा दिया। तो अभी हैदराबाद टोटल 10 में से 6 मैच जीतने और 4 मैच हारने के चलते 12 अंक के साथ पॉइंट टेबल में थर्ड पे है और हैदराबाद का net run rate plus zero दशमलव एक जीरो जीरो है और हैदराबाद को प्लेऑफ का टिकट चाहिए तो चार में से दो मैच जीतना पड़ेगा।
पड़ेगा।
पॉइंट टेबल में दूसरे पायदान पे कोलकाता नाइट राइडर्स है और कोलकाता ने इस सीजन में नौ में से छह मैच जीते और सिर्फ तीन मैच हारे, तो बारह अंक के साथ केकेआर सेकेंड पोजीशन पे है और केकेआर का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव जीरो नौ छः है और कोलकाता को प्लेऑफ में जाना है तो पांच में से दो मैच जीतना होगा।
वहीं पॉइंट टेबल में सबसे टॉप यानी कि शिखर पे राजस्थान रॉयल्स की टीम और राजस्थान ने इस सीजन में अभी तक टोटल 10 मैच खेले, जिसमें से 8 मैच में इस टीम को जीत मिला और सिर्फ दो मैच में ये टीम हारी, जहां पे आज ये टीम राजस्थान रॉयल्स हैदराबाद से भी हार गई। तो अभी राजस्थान रॉयल्स सोलह अंक के साथ पॉइंट टेबल में सबसे टॉप पे है और राजस्थान का net run rate plus zero दशमलव छः जीरो जीरो है, लेकिन राजस्थान प्लेऑफ में जा चुकी है। तो यह था आईपीएल का नया point table. Purple cap Bumrah के पास और ऑरेंज कैप ऋतुराज गायकवाड़ के पास है।